श्रीविष्णुपुराण तृतीय अंश का सोलहवां अध्याय। श्राद्ध कर्म में विहित और अविहित वस्तुओं का विचार। और अब बोले, हवि, मत्स्य, शशक, खरगोश, नकुल, शुकर, छाग, कस्तूरिया मृग, कृष्ण मृग, गवय, वनगाय और मेष के मांसों से तथा गव्य, गौ के दूध, घी आदि से पितृगण क्रमशः एक एक मास अधिक तृप्ति लाभ करते हैं। और वार्धाद्रि णस पक्षी के मांस से सदा तृप्त रहते हैं। हे नरेश्वर, श्राद्ध कर्म में गेंडे का मांस, कालशाक और मधु अत्यंत प्रशस्त और अत्यंत तृप्तिदायक हैं। हे पृथ्वीपते, जो पुरुष गया में जाकर श्राद्ध करता है, उसका पितृगण को तृप्ति देने वाला वह जन्म सफल हो जाता है। हे पुरुष श्रेष्ठ, देवधान्य, निवार और श्याम तथा श्वेत वर्ण के श्यामाक सावा एवं प्रधान प्रधान वनौषधियाँ श्राद्ध के उपयुक्त द्रव्य हैं। जौ, कंगनी, मूंग, गेहूँ, धान, तिल, मटर, कचनार और सरसों, इन सबका श्राद्ध में होना अच्छा है। हे राजेश्वर, जिस अन्न से नवान्न यज्ञ न किया गया हो तथा बड़े उड़द, छोटे उड़द, मसूर, कद्दू, गाजर, प्याज, शलजम, गंधारक, शाली विशेष, बिना तूष के गिरे हुए धान्य का आटा, उसर, भूमि में उत्पन्न हुआ लवण, हींग आदि कुछ कुछ लाल रंग की वस्तुएँ, धान्य का आटा, प्रत्यक्ष लवण और कुछ अन्य वस्तुएँ जिनका शास्त्र में विधान नहीं है, श्राद्ध कर्म में त्याज्य हैं। हे राजन, जो रात्रि के समय लाया गया हो, अप्रतिष्ठित जलाशय हो, जिसमें गौ तृप्त ना हो सकती हो, ऐसे गड्ढे का अथवा दुर्गंध या फेनयुक्त जल श्राद्ध के योग्य नहीं होता। एक खुर वालों का, ऊँटनी का, भेड़ का, मृगी का तथा भैंस का दूध श्राद्ध कर्म में काम में ना लें। हे पुरुष ऋषभ, नपुंसक, अपविध, सत्पुरुषों द्वारा बहिष्कृत, चांडाल, पापी, पाषंडी, रोगी, कुक्कुट, श्वान, नग्न, वैदिक कर्म को त्याग देने वाला पुरुष, वानर, ग्राम्य शुकर, रजस्वला स्त्री, जन्म अथवा मरण के अशौच से युक्त व्यक्ति, और शव ले जाने वाले पुरुष। इनमें से किसी की भी दृष्टि पड़ जाने से देवगण अथवा पितृगण कोई भी श्राद्ध में अपना भाग नहीं लेते। अतः किसी घिरे हुए स्थान में श्रद्धापूर्वक श्राद्ध कर्म करें तथा पृथ्वी में तिल छिड़क कर राक्षसों को निवृत्त कर दें। हे राजन, श्राद्ध में ऐसा अन्न ना दें जिसमें नख, केश या कीड़े आदि हों, या जो निचोड़कर निकाले हुए रस से युक्त हो या बासी हो। श्रद्धा युक्त व्यक्तियों द्वारा नाम और गोत्र के उच्चारण पूर्वक दिया हुआ अन्न पितृगण को वे जैसे आहार के योग्य होते हैं, वैसा ही होकर उन्हें मिलता है। हे राजन, इस संबंध में एक गाथा सुनी जाती है जो पूर्व काल में मनुपुत्र महाराज इक्ष्वाकु के प्रति पितृगण ने कलाप उपवन में कही थी। क्या हमारे कुल में ऐसे सन्मार्गशील व्यक्ति होंगे जो गया में जाकर हमारे लिए आदरपूर्वक पिंडदान करेंगे? क्या हमारे कुल में ऐसा पुरुष होगा जो वर्षाकाल की मदान नक्षत्र युक्त त्रयोदशी को हमारे उद्देश्य से मधु और धृत युक्त पायस खीर का दान करेगा अथवा गौरी कन्या से विवाह करेगा, नीला वृषभ छोड़ेगा या दक्षिणा सहित विधि पूर्वक अश्वमेघ यज्ञ करेगा। यह था श्री विष्णु पुराण के तृतीय अंश का सोलहवां अध्याय।